एक इंटरव्यू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। आप मेरे कंपनी के बारे में क्या जानते हो? What do you know our company. ठीक है, काफ़ी मस्त क्वेश्चन है इंटरव्यू का और इतना अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे ना दोस्तों कि अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, भले ये क्वेश्चन आपको, आपसे वो रुचि रखता है कि आप मेरे में कितना इंटरेस्टेड है, ठीक है ना, इसीलिए वो क्वेश्चन पूछा जाता है। हालांकि ये इसको क्वेश्चन मत बोलो, क्वेश्चन तो आपसे ओरिजिनल टेक्निक, टेक्निकल से रिलेटेड क्वेश्चन होता है, वो क्वेश्चन होता है, लेकिन ये मनोबल जानने के लिए तो आप उसके मनोबल को कैसे बढ़ा सकते हैं, बना सकते हैं, बनाए रख सकते हैं ताकि उसका मनोबल ना टूटे, इसीलिए वो क्वेश्चन पूछता है कि आप मेरे कंपनी के बारे में क्या जानते हो। ऐसा तो नहीं है कि कुछ भी अगर पढ़ पुढ़ के और आ गया इस कंपनी में और जॉब भली गल-, गलती से ले लिया तो फिर वो उसको हटाना पड़ेगा, रिक्रूट करने में टाइम लगती है ना, तो इसीलिए वो एक तरीके से मनोबल जानना चाहता है, ठीक है ना, ये क्वेश्चन पूछ के। बाकी उसका और कोई इंटेंशन नहीं होता है कि ये क्वेश्चन, क्वेश्चन तो मेनली इंटरव्यू में पूछा जाता है, जो आपसे पूछेगा टेक्निकल से रिलेटेड जो भी कुछ है, जिस फील्ड का आप इंटरव्यू देने जा रहे हो उसमें पूछेगा, ठीक है। तो देखो यार, उसका मनोबल बढ़ाते हुए कहना है कि आपको अपना रिसर्च के हिसाब से जितना हो सके मैं रिसर्च किया हूँ, और सपोज करो कि मेरा कंपनी है, ठीक है, L&T कंपनी है, तो L&T Mein Kya Kam Hota Hai, आ, जितना भी आप मान लो कि कंस्ट्रक्शन फील्ड के हैं, हम कंस्ट्रक्शन फील्ड में जाना चाहते हैं, बीटेक है, तो अब मैं बताऊंगा कि हाँ, जितना मेरे को रिसर्च के हिसाब से पता चला है कि ये जो कंपनी है, ये कंपनी ए वन ग्रेड में काम करती है, यहाँ पे स्किल्ड लोग ही काम करते हैं, स्किल्ड वर्कर होते हैं, अच्छे अच्छे इंजीनियर होते हैं जो वेल एजुकेटेड होते हैं, इसका काम जो है वो सही ढंग से चलता है, प्रॉपरली ए वन ग्रेड में काम चलता है। ये कंपनी अपने ताकत के दम पे, ताकत मतलब कि हाथ वाला ताकत नहीं, अपना दम पे बोलूँ तो सीधा क्वालिटी के दम पे ये एमएनसी कंपनी बन चुकी है, इंडिया की नंबर वन कंपनी बन चुकी है। और मैं चाहता हूँ कि इसका नाम हमेशा ऐसी ही बनते रहे और ज़्यादा आगे बढ़ते रहे, इसीलिए मैं इस कंपनी में आके कंपनी के गोल को अचीव करवाना चाहता हूँ। अगर कंपनी के गोल को अचीव करवा पाते हैं तो फिर मेरा भी गोल अचीव हो जाएगा। और हाँ दोस्तों, अगर कंपनी के गोल को अचीव करवाओगे तो आपका गोल ऑटोमेटिक अचीव हो जाएगा, ठीक है। मेनली आप किसी के लिए काम कर रहे हो तो उसके गोल को देखो, आपका गोल ऑटोमेटिक अचीव हो जाएगा, ठीक है।
क्योंकि किसी के अंदर में जा रहे हो, काम कर रहे हो, भाई आपको रहना, खाना, पानी, रोटी जो भी दे रहा है उसी से आपका घर चल रहा है, तो उसके गोल को अचीव करोगे तभी तो आपका रोटी पानी चलेगा। अगर उसके गोल को अचीव नहीं करवा पाओगे तो आपका रोटी पानी नहीं चलेगा। तो बस आप क्या-क्या जानते हो उससे पहले रिसर्च कर लो उस कंपनी के बारे में जिसमें जा रहे हो आप जॉब करने के लिए या इंटरव्यू देने के लिए। तो बस यही चीज़ें हैं, उसके बारे में तो आपको पता होगा तभी तो उसमें अप्लाई किए हैं। तो यही चीज़ें को बोलना है और आपको एक्स्ट्रा कुछ नॉलेज नहीं लेना है, ठीक है। तो बाकी बताओ कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, थोड़ा भी लगा है कि मैं कुछ ज्ञान की अच्छा बातें बताया हूँ ताकि आप अपने हिसाब से अच्छे से प्रेजेंटेशन दे सके, अपने आप को अच्छे से प्रेजेंट कर सके एचआर के सामने में, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के सामने में, क्योंकि वो मैनेजमेंट करता है कि किसका क्या नीड है नहीं है, तो उसको अच्छी तरीके से पता है आपका इंटेंसिटी कि आप क्या रट के आए हो और क्या खुद से बोल रहे हो, ठीक है। तो रटा हुआ क्वेश्चन और खुद से बोला हुआ क्वेश्चन में फ़र्क पड़ जाता है आंसर में, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।